टॉम डेविस अगुवाई करते हैं चिल्ड्रंस होम चेस्ट की, जो एक अंतर्राष्ट्रीय सेवा है अनाथों के लिए। वे कलीसियाओं, समुदाय और सामाजिक संघों से संपर्क करते हैं। अनाथों के समुदाय से एक लंबी साझेदारी के लिए दस देशों के अंदर सौ साझेदारी के साथ टॉम समाज की सहायता करते हैं कि वे पहचाने अनाथों की देखभाल के लिए विदेशी अगुवों की सामर्थ्य को। पहले वे एक प्रशिक्षक थे और अगुवाई का प्रशिक्षण देने वाले थे उच्च स्तर के लोगों को, और वो हैं अविश्वसनीय रूप से दूरदर्शी व्यक्ति, बहुत ही जोशीले। वे दान वरदान पाए संदेशक हैं जिन्होंने अपनी आवाज़ उठाई उनके लिए जो अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते। मेरे साथ स्वागत करें टॉम डेविस का।
हेलो, गुड आफ्टरनून। आप सबों के बीच आना बढ़िया बात है, पर जो इस सभा के विषय में खास बात है कि यहाँ पर बहुत से दिलकश लोग एक समान विचार रखने वाले मौजूद हैं जो इंसाफ जैसे मुद्दों के लिए बहुत तत्पर रहते हैं। एक बात जो हम चाहेंगे कि आप समझें कि ये सब बातें जो हम सुनते हैं वो एक समान और महत्वपूर्ण है, चाहे वो समय से पूर्व पैदा होने की बातें हों या अनाथों का मुद्दा हो, चाहे अप्रवासियों की समस्या हो, ये सब बाइबल के अनुसार इंसाफ के मुद्दे हैं। और जितना अधिक हम एक साथ आएँगे एक देह के रूप में या मसीह के अनुचरों के समूह के रूप में, तो उतना अधिक फल ला पाएँगे, उतना अधिक परमेश्वर हमारे द्वारा कारगर साबित होगा। मैं बताना चाहूँगा कि मेरी यात्रा कैसे शुरू हुई इन मुद्दों को लेकर। और रुचिकर बात यह है, जब मेरी और मेरी पत्नी की शादी हुई तो दूसरे नौजवान दंपतियों की तरह ही शादी के कुछ समय बाद ही हमें एक बेटे की प्राप्ति हुई, उछल कूद करने वाले बेटे की। और हम बहुत उत्साहित थे, जबकि हम माता-पिता बनने के लिए पूरी तरह तैयार नहीं थे। परंतु हमारी ये रक्त जांच हुई जिसे ट्रिपल स्क्रीन टेस्ट कहते हैं, शायद यही था। अचानक डॉक्टर के ऑफिस से हमें बुलाया गया। डॉक्टर्स ने कहा आपकी जांच में कुछ खराबी है और हमें उनसे बात करनी चाहिए। तो उन्होंने हमें सारी संभावनाएं व्यक्त की जो हमारे साथ गलत हो सकती थी। संभावना थी कि हमारे बेटे को शायद डाउन सिंड्रोम हो या कोई अंग विकृति हो, कोई भी खराबी हो सकती है जैसा इस जांच में निकला था। अब स्पष्ट था, हम समझ ही नहीं पाए कि क्या करें। हम घबरा गए, सच में डर गए। पर हम एक चर्च में गए जिसका नाम था Hill Christ Church, Dallas, Texas में। कोई यहाँ पर टेक्सास से है? उधर टेक्सास के लोग हैं। यहाँ के लोग हमेशा हो हल्ला करते हैं। अगर ब्रैडी यहाँ होते तो ही हाँ कहते। हाँ, हम टेक्सास से हैं और 10 साल पहले ही वहाँ से निकले हैं। तो इस हिल क्राइस्ट चर्च में हमें नॉर्मा मैकॉर्वी मिली जो रो वी वेड से जुड़ी हुई थी। वो रो नो मोर सेवकाई से थी। वो वहाँ थी और उन्होंने मुझे कई कहानियाँ सुनाई कि जीवन कितना महत्वपूर्ण है। उन्होंने मंच से कई बार ऐसी बातें बताई। तो जीवन से जुड़े हुए ये मुद्दे हमारे अंदर गहराई से बसे हुए थे। खैर, हमारे मसीही दृष्टिकोण से भी ये बहुत महत्वपूर्ण था। तो हम इन अनुवांशिक विशेषज्ञों के पास गए जिन्होंने हमारी और जांच की और कहा, हम तो ये कहेंगे कि ये कोई अच्छी बात नहीं है, आप लोग जवान हो।
फिर से शुरू कर सकते हो। इस समय आप कोई बोझ लेना नहीं चाहोगे। अभी तो आपके शादीशुदा जीवन का आरंभ ही हुआ है। फिर से प्रयास करें। ये आनुवांशिक सलाहकार थे जो ऐसा कह रहे थे। वो बच्चे को खत्म करना चाहते थे और नई शुरुआत चाहते थे। हमने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये बच्चा किस तरह से किस बीमारी के साथ पैदा होगा, इससे फर्क नहीं पड़ता। ये हमारे लिए परमेश्वर का वरदान है। और फिर बच्चे का जन्म का समय आया। इन सब बातों के बीच मैं ये नहीं भूलूँगा कि कैसे डॉक्टर्स ने बच्चे को तुरंत तौली से ढांप दिया कि उसे छुपा सके। मैं नहीं जानता क्यों, शायद हमें तैयार रहने के लिए अगर कुछ गलत हो जाता तो, परंतु हमारा बेटा, उसमें कोई खराबी नहीं थी। उनके कहने के बावजूद भी दरअसल वो अभी हमारे साथ है। ये हेडन है, 16 वर्ष के, और इन सब बातों के बावजूद भी हमारे इस बच्चे के जन्म के द्वारा हमारे जीवन की नई शुरुआत हुई। पर हम समझ नहीं पाए कि लोग कैसे इस तरह के हालात से निकल आते हैं। हमने फिर कभी ऐसी जांच नहीं करवाई, ना ही कभी चाहा कि लोग ऐसे माहौल का सामना करें जहां उन्हें अपने बच्चे को खत्म करके नई शुरुआत करनी हो। तो इस तरह ये हमारी शुरुआत थी। इसके बाद परमेश्वर हमें एक अनोखी यात्रा में ले गया। मैं डालास में जवानों का पासबान था और इंसाफ के इस मुद्दे के साथ मेरा पहला परिचय तब हुआ जब मैं उन्नीस सौ सत्तानवे में रशिया की यात्रा पर था और मेरे साथ मेरी पत्नी और आठ महीने का हेडन भी था। इस दौरे में हमें जरा भी अनुमान नहीं था कि आगे क्या अपेक्षा की जाए। और अपने पहले संदेश को मैंने शीर्षक दिया था, feel to the fatherless there is no plan B, जिसका मतलब था कि इन सब मुद्दों के विषय में जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, परमेश्वर की ये योजना है कि मैं और आप उसके राज्य में बने रहते हुए अपने वरदानों और रचनात्मक कार्यों के द्वारा लोगों में बदलाव लाने में व्यस्त रहें, सताए हुए कमजोर लोगों में। मैं इसे ठीक से नहीं जानता था, पर जब हम इस अनाथालय में पहुंचे जहां तकरीबन 150 अनाथ बच्चे थे, तो हमने देखा कि ये बच्चे जो इस अनाथालय में थे उनकी कोई गलती नहीं थी। कुछ के माता-पिता मर गए थे, कुछ के शायद जेल में थे। अब इनके साथ क्या होता था कि अनाथालयों से निकलने के बाद पंद्रह या सोलह वर्ष की आयु में बहुत निराशा के कारण दो वर्ष के अंदर, क्योंकि और कोई चारा भी नहीं होता, उनमें से पंद्रह प्रतिशत आत्महत्या कर लेते हैं। उस समय सत्तर प्रतिशत लड़कियां किसी न किसी तरह वेश्यावृत्ति में लिप्त हो जाती हैं या फिर वो देह व्यापार का कार्य करती हैं। उन्हें ऐसे ही गुजारा करना पड़ता है क्योंकि लोग उनके पास आकर वायदा करते हैं कि उन्हें नौकरी देंगे, वो संसार के लिए नमूना बनेंगी या अमेरिका या जर्मनी में कहीं अपने परिवारों के साथ होंगी। अब अगर ये छोटी बच्चियां या छोटे लड़के, जैसा हमें ज्ञात हुआ, इनमें से अस्सी प्रतिशत आखिर में सड़क पर आ जाएंगे, बेघर होंगे, जेलों में होंगे, तो फिर ये तो गैर वाजिब है। मैंने ऐसा कभी नहीं देखा था, मुझे इसका बिल्कुल अनुमान नहीं था कि ये बच्चे किसी भी तरह बर्बाद हो ही जाएंगे, क्योंकि इनका कोई बिचवई नहीं था। मेरा इस तरह की कार्यवाही का ये पहला ही अनुभव था और जिस तरह की चर्चा हम यहाँ इन सभाओं में कर रहे हैं उनसे मेरा सामना वहाँ पहली बार हुआ।
फिर मैंने और मेरी पत्नी ने ऐसा कुछ किया जो हम सोचते हमें करना चाहिए था, जबकि हम महज 22 और 26 वर्ष के थे। हम एक खूबसूरत लड़की आनिया से वहाँ मिले और हमने फैसला किया हम इस बच्ची को इस तरह के हालात में जाने से पहले रोक लेंगे। तो मैंने और मेरी पत्नी ने उस बच्ची को गोद लेने की प्रक्रिया पूरी की। हम इस ग्रह के पहले युवा दंपति थे रशिया में जिन्होंने बच्चा गोद लिया था, क्योंकि आपको बच्चे से तकरीबन 16 साल बड़ा होना जरूरी था कि उसे गोद ले सके। बहुत मुश्किल से हम ऐसा कर पाए। इस प्रक्रिया के पूरा होने तक मैं 27 वर्ष का, मेरी पत्नी 23 वर्ष की थी। खैर, अब हमारे पास रूस की दो खूबसूरत बेटियाँ हैं और अन्य जगहों से पाँच बच्चे हैं, तो कुल मिलाकर सात हुए। अब मैं और मेरी पत्नी गुप्त तरीके से कार्य करते हैं इन विशिष्ट वर्ग के लोगों में जिनमें घुसना मुश्किल होता है। इनका नाम है तीस वर्षों में दादी नानी बनने वाला विशिष्ट वर्ग। तो हमारे पास तीन नवासे हैं। अगर आप उन्हें दादी कहें तो उन्हें ये सुनकर बहुत खुशी होती है। खैर, मुझे ये व्यक्तिगत रूप से बहुत अच्छा लगा। मैंने इस बात को समझा है कि परमेश्वर हम सबको एक यात्रा पर लेकर चलता है और अपनी यात्रा की शुरुआत में ही यीशु ने भी इस बात को समझा जब वो अपनी सेवकाई को प्रारंभ करने पर था। और वचन मैं सोचता हूँ बहुत स्पष्ट रूप से कहता है इन मुद्दों के बारे में, जैसे अनाथ बच्चों के बारे में, गोद लेकर पाले गए उन बच्चों के बारे में जो समाज से बाहर हो जाते हैं, जिनके पास कोई मदद या प्रोत्साहन नहीं होता। इसके बारे में लिखा है मत्ती के नौ अध्याय में पैंतीस से अड़तीस वचन में लिखा है, यीशु सब नगरों और गांवों में फिरता रहा और उनके आराधनालयों में उपदेश करता और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता और हर प्रकार की बीमारी और दुर्बलता को दूर करता रहा। जब उसने भीड़ को देखा तो उसको लोगों पर तरस आया, क्योंकि वे उन भेड़ों के समान जिनका कोई रखवाला न हो, व्याकुल और भटके हुए थे। तब उसने अपने चेलों से कहा, पके खेत तो बहुत हैं, पर मजदूर थोड़े हैं। इसलिए खेत के स्वामी से विनती करो कि वह अपने खेत काटने के लिए मजदूर भेज दे। देखिए, आज जब यीशु देखता है तो इस संसार में पाता है लाखों की तादाद में अनाथ लोग जिनकी संख्या पंद्रह करोड़ तक है। जब वो इस तरह के जिद्दोजहद को देखता है कि कैसे बारह लाख बच्चे हर वर्ष देह व्यापार में घसीटे जाते हैं, एक बहुत बड़ी संख्या, तकरीबन तीन लाख बच्चे संयुक्त राष्ट्र में सड़कों पर आ जाते हैं। यीशु ये देखता है और तरस खाता है क्योंकि लोग व्याकुल हैं, भटके हुए हैं, और इसका समाधान क्या है? खेत के स्वामी से विनती करो, खेत पके हुए हैं, वह अपने खेत काटने के लिए मजदूर भेज दे। और ये मैं और आप हैं, इसीलिए हम यहाँ पर हैं। आनिया को गोद लेने के बाद मेरा दूसरा अनुभव ये था, जब हम रूस में थे, अनाथों के खेत के विषय में मेरा दूसरा अनुभव ये था कि अफ्रीका के एक छोटे देश स्वाजीलैंड में, आप लोगों ने शायद स्वाजीलैंड का नाम नहीं सुना होगा, बहुतेरों ने, बढ़िया। ये स्वाजीलैंड को समझना जरा कठिन है। ये दक्षिणी अफ्रीका के बिल्कुल बगल में है, दक्षिण अफ्रीका से घिरा हुआ है और मोजाम्बिक के पास है। इसके पास एक खौफनाक उपाधि है। यहाँ सबसे अधिक एच I V AIDS ग्रस्त लोग पाए जाते हैं।
हमने इस देश में कुछ करने का फैसला किया, क्योंकि हमने सोचा अगर यीशु इस संसार में होता तो वो इस तरह के भयानक स्थानों में जाकर सेवा करना पसंद करता। वो यहाँ ज़रूर आता, क्योंकि इस देश में 20 प्रतिशत अनाथ और बेघर लोग हैं। जब मैं पहली बार गया और जब हम गाँव और कस्बों में से होकर गुजर रहे थे तो हमने देखा कि वहाँ लोग तो है ही नहीं, बहुत सारे छोटे बच्चे हैं, बड़ी उम्र के लोग भी हैं, परंतु असल में 18 से 35 वर्ष के लोग तो वहाँ थे ही नहीं। ये बड़ा अजीब था, क्योंकि आप सोचेंगे और मजबूर होकर कहेंगे कि बड़े पुरुष और स्त्रियाँ कहाँ पर हैं, माता-पिता, शिक्षक कहाँ हैं, क्योंकि एड्स की बीमारी ताकतवर को पहले खत्म करती है, वो लोगों को जवानी में मार डालती है। वहाँ इस बीमारी का प्रतिशत बहुत ज्यादा था। वहाँ तकरीबन 42 से 44 प्रतिशत लोग इससे ग्रसित थे और वो अपने बच्चों को अनाथ छोड़कर चले गए थे, बचाव के लिए दूर भाग गए थे। आपने शब्द सुना होगा, अनाथों के घर का मुखिया। ऐसा तब होता है जब माता पिता मर जाते हैं और ज्येष्ठ पुत्र यानी घर का बड़ा बेटा जो तकरीबन आठ, नौ या दस वर्ष का रहता है, घर का मुखिया बना दिया जाता है। वही परिवार का माँ बाप होता है। मुझे याद है जब स्वाजीलैंड में हम इन बातों को देख रहे थे तो हमें ये एहसास हो रहा था कि परमेश्वर ने इन लोगों को बनाया है। ये कितना खूबसूरत सुंदर पहाड़ियों वाला देश है, लेकिन ये अनाथ बच्चे। तुरंत ये वचन मेरे जहन में आया, शुद्ध और निर्मल भक्ति ये है कि अनाथों और विधवाओं के क्लेश में उनकी सुधि ले। परमेश्वर अनाथों का पिता है, उसे इन बातों की परवाह है। और ये मिशनरी हमें लेकर जा रहे थे इन सड़कों से, और अचानक मुझे सूझा कि मैं पूछूँ कि यहाँ पर कोई बच्चा क्यों नहीं है, क्योंकि ये जगह बहुत सुनसान और उजाड़ दिखती है, सब बच्चे कहाँ हैं? ये छोटे बच्चे अपने आप नहीं रह सकते, वो बोला, वो रहते हैं। दरअसल उन्होंने हमारे पहियों से उड़ती हुई धूल को देख लिया है, वो हमसे दूर जा चुके हैं ताकि उन्हें खाना दिया जा सके। जब हम वहाँ पहुँचे तो ये बच्चे चिथड़े पहने वहाँ खड़े थे और वो हमें देखकर बहुत खुश थे। बड़ी मुस्कान के साथ वो कूद रहे थे। हमारे साथ आए लोग कहने लगे, ये बच्चे कितने प्यारे हैं, ये स्वाजी बच्चे कितने सुंदर दिखते हैं, इनके लाल बालों को तो देखो कितने अच्छे हैं। नहीं नहीं नहीं, इनके लाल बाल नहीं होने चाहिए, इनके लाल बाल कुपोषण के कारण हैं। इनके पास खाने को कुछ नहीं है, इन्हें हमसे ही थोड़ा खाना मिल जाता है। ये सब मेरे लिए एक नई दुनिया थी। मैं खुद से पूछने लगा, मेरी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? यहाँ परमेश्वर मुझसे क्या चाहता है? आपके लिए भी परमेश्वर का यही सवाल है। देखिए, मैं ये जानता हूँ कि परमेश्वर आपको यहाँ इसलिए नहीं लाया कि इस तरह की सभाओं में आप आकर हमारी बातों को सुने, मेरी बात सुने या दूसरों की महान कहानियों को सुनकर प्रेरित हो सके। नहीं, परंतु उसने आपके अंदर एक दर्शन रखा है जिसे वो जाहिर करना चाहता है। चाहे आप बुजुर्ग हो या जवान, आप संसार की आशा हो और परमेश्वर आपकी कौशलता, प्रतिभा और जीवन के अनुभवों का इस्तेमाल करना चाहता है। जिन बातों के विषय में आप प्रार्थना में संघर्ष करते हैं, वो बातें जो आपके हृदय में हैं, कि आप बाहर आएँ और उस पर भरोसा रखते हुए शानदार कार्य कर सकें इस संसार में उसके राज्य के लिए, उन क्षेत्रों में जिनके लिए आपके अंदर जोश है।
आमीन। आमीन, मैं विश्वास करता हूँ। अब इनके पीछे और कौन सी धारणाएँ हैं? यीशु ने इसके विषय में नए नियम में कहा, परंतु परमेश्वर पुराने नियम में इन बातों को कह चुका है। अनाथों के खेत के विषय में उसके क्या विचार हैं? व्यवस्था विवरण में 24 अध्याय में सत्रह वचन से वो कहता है, वो इज़राइलियों को यूँ कहता है, मैं तुम्हारा परमेश्वर यहोवा हूँ और तुम मेरे लोग हो। इस कारण मैं तुम्हें आज्ञाएँ देता हूँ कि तुम उसके अनुसार जियो, ताकि मैं तुम्हें आशीष दे सकूँ और तेरे हाथों के कामों को आशीष दे सकूँ। और जैसा पुराने नियम में लिखा है कि तू भीतर आते समय और बाहर जाते समय आशीषित हो, तू नगर में खेतों में आशीषित हो, तेरे शत्रु तुझसे हार जाएँगे, मैं तेरे वंश को बढ़ाऊँगा। शायद आपने देखा होगा कि प्रतिज्ञाओं के विषय में द बाइबल के नाम से हिस्ट्री चैनल पर कई धारावाहिक आ चुके हैं, जिनका तात्पर्य है कि इब्राहिम के समान मैं तेरे वंश को पृथ्वी पर फैला दूँगा। परंतु इन सबके बीच वो बताता है जीवन कैसे जीना है। यहाँ व्यवस्था विवरण में वो कहता है, ये मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और मैं चाहता हूँ कि तू इसे स्मरण रख और मैं चाहता हूँ कि तू इस पर हमेशा केंद्रित रहना। सत्रह वचन में लिखा है, किसी परदेशी मनुष्य या अनाथ बालक का न्याय ना बिगाड़ना और ना किसी विधवा के कपड़े को बंधक रखना। स्मरण रखना कि तू मिस्र में दास था और यहोवा ने तुझे वहाँ से छुड़ाया है। इस कारण मैं तुझे ये आज्ञा देता हूँ, जब तू पक्के खेत को काटे और एक पूला खेत में भूल से छूट जाए तो उसे लेने को फिर न लौट जाना। वह परदेशी, अनाथ और विधवा के लिए पड़ा रहे, इसलिए कि परमेश्वर यहोवा तेरे सब कामों में तुझको आशीष दे। जब तू अपने जलपाई के वृक्ष को झाड़े तब डालियों को दूसरी बार ना झाड़ना, वह परदेशी, अनाथ और विधवा के लिए रह जाए। जब तू अपनी दाग की बारी के फल तोड़े तो उसका दाना दाना ना तोड़ लेना, वह परदेशी, अनाथ और विधवा के लिए रह जाए। और इसको स्मरण रखना कि तू मिस्र देश में दास था, इस कारण मैं तुझे ये आज्ञा देता हूँ। यहाँ कुछ बेहद जरूरी बातें लिखी हुई हैं। पहली बात, परमेश्वर अधिकारहीन के लिए अपनी दिल की बात कहता है। उसकी आज्ञा के अनुसार तेरे पास और कोई विकल्प नहीं इन मुद्दों पर काम करने के सिवाय। और वास्तव में मैं ये करूँगा कि इन्हीं मुद्दों में कार्य करने के द्वारा जो कुछ भी तू अपने लिए करता है, जैसे तेरे खेत, इस संदर्भ में क्योंकि वो खेतीबाड़ी करने वाले लोग थे, वो किसान थे और अनाज उगाकर बेचना ही उनका व्यवसाय था, तो उनके लिए परमेश्वर का ये विचार था कि तुम में से अगर कोई भी अचानक जरूरतमंद हो जाए, जैसे परदेशी, अनाथ या विधवा, कोई अजनबी या कोई भी, और जब भी वो तुम्हारे पास आए तो तुम्हारी फसल का एक हिस्सा उनकी मलकियत हो जाए। फिर परमेश्वर ने कहा, इसको स्मरण रखना, मैं तुझे आशीष दूँगा। वो जो अधिकारहीन और जरूरतमंद है तो उनके लिए आशीष ठहरेगा। और फिर वो ये भी कहता है, इसको स्मरण रखना कि तू मिस्र देश में दास था। अब इसका क्या तात्पर्य है? याद करें, क्या आपने कभी खुद को दास समझा है? हो सकता है जब आप यीशु मसीह से दूर थे, क्योंकि नया नियम तो कहता है कि हम सब पाप के दास थे, हम सब अंधकार में थे। परमेश्वर ने दया की और अपने पुत्र को भेजा कि हमारे लिए मरे, ताकि हमारा उससे फिर से मिलाप हो सके।
पर जरा सोचिए, जब आप खुद को तन्हा महसूस करते हैं, उदास और टूटे हुए होते हैं, वो कहता है तब तुम्हें कैसा महसूस होता है? जब तुम फिरौन के कोड़े की मार खाते थे और उसके लिए मंदिर और मीनारें बनाते थे, किंतु मैंने तुम्हें देखा और मैंने तुम पर दया की और तुम्हें छुड़ाया, तुम्हें छुटकारा दिया। इसलिए उसका आभार व्यक्त करने के लिए, जैसे आज परमेश्वर कह सकता है, देखो मैं तुम्हें कहाँ से ले आया, तुम्हारे उस दर्द को मैंने चंगा कर दिया है और तुम्हें आशीष दी है। मेरा प्रेम तुम्हारे जीवन के लिए कितना साकार है। मैंने तुम्हारे रहने के लिए कितना सुंदर घर दिया है, सुंदर देश दिया है। तुम्हें अब गंदा पानी पीने की जरूरत नहीं है, तुम्हें खाने की चिंता की जरूरत नहीं। तुम दूध और दाख मधु के देश में हो। तुम अपने भंडार में से जो चाहे ले सकते हो, सब्जियां या कैसा भी अनाज। संसार में कई लोगों के पास ये सब नहीं है। मैंने तुम्हें आशीष दी है। अब क्योंकि मैंने तुम्हें इतना फलवंत किया है, मैं चाहता हूँ तू परदेशी को आशीष दे और अनाथों और विधवाओं के लिए आशीष बन। मैं चाहता हूं कि तेरे जीवन या तेरे खेत के एक भाग को, तेरा समय, तेरी प्रतिभा या कौशलता या तेरे धन के एक हिस्से का उनके जीवन में निवेश किया जाए। और जब तू इस तरह भागीदार होगा तो ये गजब का कार्य होगा, क्योंकि संसार मेरे प्रेम को देख पाता है उनके लिए, और वो देखते हैं कि मैं तेरे द्वारा क्या करता हूँ। अनाथों की देख रेख होगी, विधवाओं को सुरक्षा दी जाएगी, परदेशियों का अभिनंदन होगा और संसार में बड़ा बदलाव आएगा। अनाथों के खेत के विषय में परमेश्वर की यही योजना है। आपको शायद ये कहानी याद होगी जो इन बातों का एक स्पष्ट उदाहरण है, वो है रूत और बोअज की कहानी। क्या आपको याद है? ये खास तौर पर बाइबल की महिलाओं के लिए बहुत प्रिय कहानी है, है ना? क्योंकि बोअज कौन था? कुटुंबियों को छुड़ाने वाला था। शायद बोअज छह फुट आठ इंच का गठीले बदन वाला रहा होगा, सबकी रक्षा करने वाला महारक्षक, सभी यारों का यार। ये व्यक्ति जो मूल रूप से परमेश्वर का भय मानने वाला आज्ञाकारी मनुष्य था, परमेश्वर को मानता था और अनाथों के खेत के सिद्धांत का पालन करता था। यहाँ रूत और नाओमी आते हैं। ये विधवाएं हैं और परदेसी हैं, ये अस्थायी निवासी और विदेशी हैं और भूखे हैं, और ये बोअज के खेत में चले जाते हैं और बालें बटोरने लगते हैं जो उनका अधिकार था। ये सच में एक खूबसूरत कहानी है। बाइबल में ऐसी कहानी परमेश्वर चाहता है कि हम सब भी जिए। एक और खास वचन है जो मेरा प्रिय है, मत्ती छह तैतीस। ये मेरा एक पसंदीदा वचन है। काफी देर तक मैं समझ नहीं पाया, इसका एक और अर्थ भी है। मत्ती छह तैतीस कहता है, पहले तुम परमेश्वर के राज्य और उसके धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएंगी। तो मैं हमेशा से परमेश्वर के राज्य, उसकी धार्मिकता को खोजता रहा। ये मेरी व्यक्तिगत प्राथमिकता होनी चाहिए कि मुझे और प्रार्थना करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा चर्च में जाना चाहिए, बाइबल का अध्ययन करना चाहिए ताकि मैं धर्मी बन सकूं, तब सब वस्तुएं मुझे मिल जाएंगी।
और कुछ मायने में ये सही भी था, पर जब मैं सेमिनरी में गया तब मैं समझ पाया कि इस शब्द धार्मिकता का मुनासिब अनुवाद कुछ और है, जो ज़्यादातर इंसाफ जैसी बातों से मेल खाता है। अब मायने फ़र्क थे। पहले परमेश्वर के राज्य और उसके इंसाफ की खोज करो तो ये सब वस्तुएँ भी तुम्हें मिल जाएँगी। अब परमेश्वर का इंसाफ क्या है? वो कहना क्या चाहता है? उसके इंसाफ के मायने बहुत स्पष्ट हैं। उसके इंसाफ के लक्षण हैं ऐसा समाज जिसके गुण ऐसी अवस्था में कार्य करते हैं जो परमेश्वर या उसकी इच्छा के अनुसार स्थापित हैं। जैसे हम यीशु के अनुयायी हैं, हम इंसाफ इसलिए करते हैं क्योंकि ये यीशु के हृदय की इच्छा है। हम उस इंसाफ की खोज के लिए बुलाए गए हैं। अपनी ताकत का सही इस्तेमाल करना इंसाफ है। यीशु ने अपनी ताकत का कैसे इस्तेमाल किया? उसने सेवा की। उसने सब कुछ उलट पलट कर दिया। उसने ऐसा नहीं किया कि सारे अधिकार को अपने लिए ही रख लिया, दूसरों पर लादने के लिए। उसने हमें धर्मशास्त्र से सेवा करने की नैतिकता दी, दूसरों के लिए कुर्बानियाँ करने की, शर्त रहित प्रेम करने की नैतिकता दी। तो परमेश्वर इंसाफ के बारे में क्या सोचता है? ये वो चीजें हैं जो समाज में पहले से ही कार्यान्वित हैं, ताकि हम वो लोग बन जाएँ जो ऐसे क्षेत्रों को देखें जहाँ कि हम इंसाफ के नुमाइंदे बन सकें, जहाँ लोग संसार में कष्ट झेल रहे हों और हमारे पास परमेश्वर द्वारा प्राप्त ऐसी ताकत हो कि उन्हें ठीक कर सकें। उसे दुरुस्त करने के लिए हम भरसक प्रयास करें, क्योंकि परमेश्वर की योजना है कि शांति हो, कि दया हो, कि मोहब्बत हो और इन सब से ऊपर इंसाफ हो। और इसके बारे में जो मेरे विचार हैं वो इस तरह हैं। एक लेखक हैं जिनको मैं अक्सर पढ़ता हूँ, उनका नाम है हेनरी नॉवेन। राज्य के विषय में उनका कहना है कि यह कोई ऊपर जाने की गतिशीलता नहीं है। ब्रेडी, मैं सोचता हूँ आज सुबह इसी के बारे में बात कर रहे थे। ऐसा नहीं कि मैं महान होता जाता हूँ, बलवंत और पराक्रमी बनता जाता हूँ, इस तरह ऊपर की ओर बढ़ता जाता हूँ। वास्तव में यह ऐसा रास्ता है जो नीचे की ओर बढ़ता जाता है, यानी मैं घटता हूँ ताकि वो मुझमें बढ़ सके। मैं एक दास बन जाता हूँ। यीशु ने कहा, स्वर्ग के राज्य में सबसे बड़ा कौन है? जो सबका दास है। कोई ऐसा जो अपना जीवन सबके लिए दे देता है, जो दया से भरा हुआ है, जो ऐसी बातों से मामूर हो जिनसे संसार को कोई अर्थ नहीं मिलता, परंतु वो संसार के सफलता के मायनों को पूर्ण रूप से उलट पलट कर देता है और वो ऐसे ज्ञान को फैला देता है कि अपने जीवन को देने के द्वारा दूसरे लोगों को जीवन मिलता है। आप इस तरह से सोचें। यीशु ने प्रार्थना में सिखाया, पिता तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है पृथ्वी पर भी हो। पृथ्वी पर चीजें कैसे मुकम्मल होती हैं? स्वर्ग की तरह।
ये कैसे होता है? ये यूँ होता है क्योंकि आपके और मेरे समान आत्मा से परिपूर्ण व्यक्ति हैं जो इंसाफ के लिए और परमेश्वर की इच्छा के लिए इस संसार में जीते हैं। हम संसार में अनाथों को देखते हैं और अजीब काम करते हैं। हम उन्हें गोद ले लेते हैं। हम उन्हें ले आते हैं और पालते हैं। ऐसे बच्चों को जो बेघर होते हैं और इधर उधर पलते हैं और वो कहीं बस नहीं पाते। हमारे दिलों से उनके लिए दया निकलती है और हम उन्हें अपने घर में ले आते हैं और हम उन्हें अपने बच्चों के समान प्रेम करते हैं, ऐसे जैसे वो बेगाने नहीं, हमारे अपने हों। हम अपने शहरों में इस तरह की घटनाएँ देखते हैं जहाँ स्त्रियों के पास इलाज के लिए पैसे नहीं होते और हम अपने पागलपन में उन्हें अस्पताल ले जाते हैं। हम लोगों की जरूरतों को पूरा करते हैं। हमारे पास ऐसे पागलपन के लिए कई तरकीबें हैं। ये राज्य की तरकीबें हैं। ऐसी महिला की मदद करना जो देह व्यापार में है। ये सब कल्पनाएँ जो परमेश्वर अपने लोगों को देता है, उसके राज्य की बातें हैं जो इस संसार में कार्य करती हैं। इसका कोई दूसरा तरीका नहीं है क्योंकि आप ही परमेश्वर की आशा हैं। अब समाधान क्या है? हम ऐसा कैसे कर सकते हैं? ये बड़ा दिलचस्प है। जब मैंने इस पर कुछ रिसर्च की तो एक संस्था है जिसका नाम है बोर्गेन ग्रुप और उनके पास एक बोर्गेन रिपोर्ट आप देख सकते हैं। अब ये क्या करते हैं? वो अध्ययन करते हैं कि कौन से सबसे बड़े ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें संसार झेलता है इंसाफ जैसी बातों को लेकर, और तकरीबन कितना धन लग जाएगा कि उन मुद्दों को सुलझाया जा सके। देखिए, आंकड़े ये कहते हैं कि पंद्रह हजार बच्चे पाँच वर्ष की आयु से पहले प्रतिदिन भूख से मर जाते हैं। क्या इसलिए कि हम उन्हें खाना नहीं दे सकते? क्या संसार में इतना धन नहीं है या उनके लिए भोजन ही नहीं है? क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे जायज समाधान निकाला जा सके इन समस्याओं के लिए? तो उन्होंने इस पर अध्ययन किया और उन्होंने इस तरह का निष्कर्ष निकाला। वो जांच कर कर कहने लगे, हाँ ये हो सकता है। उन्होंने कहा, वो इस कुपोषण और भूखे रहने के विषय में कहने लगे। उनकी जांच के अनुसार अगर 19 अरब डॉलर का निवेश किया जाए अभी से लेकर 2015 तक, तो सचमुच पूरे विश्व से भूख और कुपोषण को खत्म किया जा सकता है। 19 अरब डॉलर का निवेश अगर 2015 में किया जाए, क्या कोई कुछ अरब डॉलर दे सकता है? अगर आप सोचें तो ये कोई बड़ी रकम नहीं है, 19 अरब डॉलर। देखिए, जब मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा अध्ययन किया कि देखूं कि अमेरिका कितने डॉलर खर्च करता है, हम जरा इन बड़े आंकड़ों को देखें और जानें कि ये दरअसल कैसा दिखता है। तो इस तरह मैंने स्मार्ट मनी में ये लिखा पाया कि हम लोगों ने, ये 2010 की बात है, अमेरिका में 41 अरब डॉलर का निवेश किया। सन 2010 में हमने 41 अरब डॉलर खर्च किए अपने पालतू कुत्तों पर। मैं पालतू जानवरों के खिलाफ नहीं हूँ। हमारे पास प्यारा सा गोल्डन रिट्रीवर होता है, कैली के पास घोड़े हैं, हमारे पास दो खरगोश हैं, वो हमारे पालतू हैं। परंतु 41 अरब डॉलर, ये कीमत चौंसठ देशों की घरेलू वस्तुओं की कीमत से भी कहीं ज्यादा है।
इकतालीस अरब। आइए आगे और देखते हैं। सन 2010 में हमने सौंदर्य प्रसाधनों पर 33 अरब डॉलर खर्च कर दिए। नई कारों के लिए हमने 27 अरब डॉलर खर्च किए। 25 अरब डॉलर हमने नई टीवी के लिए खर्च कर दिए। वीडियो गेम्स के लिए हमने साढ़े ग्यारह अरब डॉलर खर्च कर दिए। साढ़े दस अरब डॉलर फ़िल्म देखने के लिए। अमेरिका का रक्षा बजट है 522 अरब डॉलर। अगर हम तुलना करें, बेशक मैं ज़रूर कहूँगा कि ये मुद्दे हालाँकि महत्वपूर्ण हैं, परंतु शायद परमेश्वर के इंसाफ के नज़रिए के अनुसार नहीं। जब मैं इसे देखता हूँ तो सोचता हूँ कि 2010 से 2015 के बीच भूखमरी को खत्म करने के लिए 19 अरब डॉलर चाहिए तो प्रश्न ये उठता है कि मेरी प्राथमिकताएँ कहाँ गलत हैं? देखिए, ये महज पैसों की बात नहीं है, परंतु जरा मनुष्य के आविष्कारक चरित्र और रचनात्मकता को देखिए कि कैसे वो नए आविष्कार करता है। जैसे आप एक स्पोर्ट्स कार को देख लीजिए, या फिर किसी वीडियो गेम को ही ले ले, उसमें कितनी कलाकारी छुपी हुई है। तरह तरह के ग्राफिक डिज़ाइन, चित्रकार और गुणी लोग इन्हें बनाने के लिए चाहिए होते हैं, क्योंकि इससे अरबों खरबों की दौलत पैदा होती है। परंतु मनुष्य को इस आविष्कारिक चरित्र की कीमत अदा करनी पड़ती है, क्योंकि इससे ऐसा समाज बनता है जिसके हृदय की दया अब खत्म हो चुकी है। वो इन मुद्दों से अब निकलकर अपने धन को रचनात्मक आविष्कारों में लगाने में मशगूल है। समाज ने अपने लिए मनोरंजन की संस्कृति की रचना की है, निकल भागने की संस्कृति तैयार की है। ऐसी संस्कृति विकसित कर ली है जिसको मालूम नहीं कि हृदय के मुद्दों को कैसे सुलझाए। इस प्रकार के नज़रिए के बहुत सारे संकेत हैं। हमारे देश की तलाक दर को देखिए, लोगों को ऐसे मुद्दों को निपटाना आता नहीं है। हाँ, शायद ये हो सकता है कि आज समाज वीडियो गेम खेलना जानता है। तो अगर हम मनुष्य के सारे आविष्कारिक चरित्र को ले, उसकी सारी रचनात्मकता को, बेशक इन कामों को करते रहें, परंतु इनके साथ साथ हम अपने हृदय के मुद्दों पर भी गौर करें कि हम गर्व के साथ कह सकें कि ये वो पीढ़ी है जो संसार से बच्चों में भूखमरी को खत्म कर देगी। ये संसार में से मलेरिया की बीमारी को दूर कर देगी। ये उन सब मुद्दों को दूर कर देगी जिनके बारे में हमने चर्चा की है। ये सभी बेघर बच्चों के लिए घरों का इंतज़ाम करेगी ताकि उनकी मसीही माहौल में प्रेम के साथ परवरिश हो, उन्हें इज़्ज़त और मान मिले। देखिए, जो कुछ अभी हमने बातें की, अगर हम उसका संतुलन करें वास्तविकता से तो बहुत बड़ा विरोधाभास है। गरीबी के संदर्भ में मैं चाहूँगा कुछ तस्वीरें दिखाऊँ, अगर हो सके तो। मैं अक्सर सोचता हूँ कि गरीबी के इन बच्चों ने कैसे कीमत चुकाई। गरीबी की वजह से बेशक उन्होंने खोया है अपना बचपन या अपने माता-पिता या शायद अपनी सुरक्षा या संरक्षा को।
गरीबी ने इनसे बहुत कुछ छीना है, पर इन बच्चों ने जिन्हें आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सचमुच बहुत अधिक कीमत चुकाई है, क्योंकि ये सब बच्चे अपनी जान गंवा चुके हैं। मामूली कारणों की वजह से उनका जीवन चला गया। उनके पास मलेरिया की दवाई नहीं थी, उनके पास खाना नहीं था, उनके पास समय पर उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि सोचें कि अब हम अपना जीवन कैसे जिएं, इसलिए नहीं कि हम पश्चाताप और ग्लानि महसूस करें, परंतु प्रोत्साहन की भावना के साथ कि काश मैं अपने जीवन में कुछ बदलाव ला सकूं, कि कम से कम एक बच्चे को बचा सकूं, कि कोई एक बच्चा गरीबी में मरने से बच जाए। तो आज ये काफी होगा। अगर मैं अपनी प्रतिभा के द्वारा, अगर मैं अपनी कौशलता को इस्तेमाल करके एक समाधान निकालूं जिससे जीवन बच जाए, जिससे इन मुद्दों पर ऐसा प्रभाव हो सके कि उन बच्चों के जीवन बदल जाएं जो बिना माँ-बाप के पलते हैं, वो बच्चे जो अफ्रीका में बेघर हैं, वो बच्चियां जिनका रूस, यूक्रेन और यूरोप में देह व्यापार में इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ना केवल मेरे जीवन को एक महत्व, एक मतलब मिलेगा, परंतु मैं परमेश्वर के राज्य को लाने में भागीदार बनूंगा ताकि उसकी स्वर्गीय इच्छा इस पृथ्वी पर पूरी हो सके। अगर आप परमेश्वर के लिए अपनी प्रतिभाओं का इस्तेमाल करेंगे तो परमेश्वर इन कठिन मुद्दों के लिए अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा। बुराई के इन मुद्दों के लिए। बहरहाल हम बैरी की बात से बहुत जल्दी प्रेरित हो जाते हैं। यूहन्ना दस दस में लिखा है, चोर चोरी करने, घात करने और नष्ट करने को आता है। इसके विपरीत एक ही बात है जो बीच में है कि यीशु ने कहा, मैं इसलिए आया कि वे जीवन पाएं और बहुतायत से पाएं। और इन्हीं सब के बीच मेरा और आपका किरदार है। लोग अक्सर कहते हैं, मैं ना केवल इसे करना चाहता हूँ, परंतु परमेश्वर मैं तेरी इच्छा के अनुरूप सभी क्षेत्रों में कार्य करने को तैयार हूँ। तू जैसा कहेगा, जहाँ कहेगा, मैं वो काम करूंगा। देखिए, ऐसा नहीं है कि आपको अफ्रीका जाने की जरूरत है, परंतु आप उस क्षेत्र में रहें जो परमेश्वर ने आपको दिया है, जहां आप हैं, और उस क्षेत्र के कुछ भाग का इस्तेमाल करें। अपने समय, अपनी प्रतिभा, अपनी आविष्कार करने की योग्यता का इस्तेमाल करें, क्योंकि उसके राज्य के काम आपको अपने पड़ोस में ही करने को मिल जाएंगे। परमेश्वर इन समस्याओं के समाधान के लिए आपको इस्तेमाल करना चाहता है, एक बिल्कुल उजाड़ स्थान से, नाउम्मीदी के स्थान से, गरीबी से, अनाथों के स्थान से, कि आप जीवन देने वाले हों, आशा देने वाले हों, बदलाव लाने वाले हों। पर यह आपके बगैर नामुमकिन है। ये तब तक नहीं होगा जब तक आप ये ना कहें, परमेश्वर मैं जाऊंगा, मैं तैयार हूं। एक साधारण सा रास्ता भी है अगर आप सोचें कि मेरा पैसा अलग तरीके से इस्तेमाल हो सकता है। बजाय इसके कि मैं बहुत सारी चीजों को खरीदूं, मैं अपनी जरूरतों पर लगाम लगाऊंगा और इन अनाथों के लिए, इन बेघरों के लिए उसमें से कुछ दूंगा। या हो सकता है आपको कहीं जाना पड़े, आपको लोगों से मिलना जुलना पड़े, अलग अलग सेवकाइयों से मिलना पड़े कि आप जाकर कहें, मैं अपनी प्रतिभा का इस्तेमाल करना चाहता हूं, मैं विश्वास योग्यता के साथ कहना चाहता हूं कि मैं उसके लिए कुछ करूं।
हम 2006 में स्वाजीलैंड में गए थे। जब मैंने उस देश को देखा तो सोच में पड़ गया। मैं बेबसी में कहने लगा कि परमेश्वर इस स्थान में कैसे काम कर पाएगा। अगली बार हम अपने बच्चों के साथ गए, हमने वहाँ कुछ महीने बिताए, उन लोगों को प्रेम जताया और कोशिश की कि उन लोगों की कहानियों को सुने। वो दर्शन जो स्वाजीलैंड जैसी जगहों या संसार के दूसरे अनाथों के लिए होता है, वो पहले से ही हमारे अंदर होता है। और कई बार हम उन कामों के बारे में सोचे बगैर यूँ ही बात करते रहते हैं। मैं इस व्यक्ति से बहुत प्रभावित हूँ जिनसे आप कल सुनने वाले हैं। इनका नाम है माइकल मिलर। इन्होंने एक वीडियो फ़िल्म बनाई है जिसका नाम है पॉवर्टी क्योर। हो सकता है वो उसके बारे में बताएँ। हम एक लाभ निरपेक्ष संस्था होने के नाते ऐसे हालात का सामना करते हैं जहाँ भूखे बच्चे हैं, उन्हें खाना देना है, उन्हें साफ़ पानी की भी ज़रूरत है। वो लंबे समय तक ऐसे कैसे बने रह सकते हैं? तो उनकी मदद से हमें ऐसे तौर तरीके मिले कि हम बने रहे, बढ़ते रहे और सफल हुए। जैसा अब हम सोचते हैं कि हम कैसे मदद करें, जबकि ये प्रोजेक्ट महज यही नहीं था कि उनको खाना खिलाया जाए, परंतु वो सहनशील होते जा रहे हैं। लोग अब जिम्मेवारी लेने लगे हैं, उनके छोटे छोटे समूह बन गए हैं जो सहयोग के कार्य कर रहे हैं जो पहले नहीं थे। 2007 में बस ये एक ख्वाब था। उस वक्त तो हम ऐसा कुछ भी नहीं देख पा रहे थे, परंतु परमेश्वर की योजना बहुत अलग थी। वो क्या चाहता था? वो बस चाहता था मेरे और आप जैसे लोग जो कहें, हाँ परमेश्वर, चाहे कुछ हो जाए, मैं तेरा राज्य बनने में सहयोग करूँगा। और अब प्रार्थना के समय मैं विश्वास करता हूँ परमेश्वर सबको बुलाता है। आप में से कुछ जो खुद को अलग किए हुए बैठे हैं, आप यहाँ हैं क्योंकि आप सोचते हैं परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है, पर वो आपसे ज़्यादा आतुर है कि आपको बताए वो क्या करने को है। यीशु ने कहा, मत्ती पाँच अध्याय के चौदह से सोलह वचन में, तुम जगत की ज्योति हो, जो नगर पहाड़ पर बसा हुआ है वो छिप नहीं सकता, और लोग दिया जलाकर पैमाने के नीचे नहीं परंतु दीवट पर रखते हैं, तब उस घर के सब लोगों को प्रकाश पहुँचता है। उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुष्य के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में है बड़ाई करें। परमेश्वर आपसे क्या कहता है? क्या वो आपको इंसाफ की समितियाँ बनाने को कहता है? क्या वो आपको कहता है कि आप अपनी रचनात्मकता को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? आप कैसे नई खोजों के लिए अपने वरदानों का इस्तेमाल कर सकते हैं? कि हो सकता है आप संसार की बड़ी समस्याओं को सुलझा सकें, जिनका संसार को इंतजार है। दुनिया आपका इंतजार करती है, आप उनकी आशा हो। परमेश्वर के अनुसार इन तमाम समस्याओं का समाधान केवल आप ही हो।
वो हम हैं और हम समय ऐसा नहीं कर सकते। हमें परमेश्वर की पवित्र आत्मा की सामर्थ्य चाहिए जो हमारे द्वारा कार्य करे। हम तब ही जान पाएँगे जैसा मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर ने हमारे अंदर बहुत कुछ रखा है। हमें एहसास है जब हम हाँ करेंगे तो वो हमारे द्वारा कुछ भी कर सकता है। वो हमें साहस देता है कि हम उसके लिए कदम बढ़ाएँ। जब हम कहें, जो तू कहेगा मैं करूँगा। मैं पूरे यकीन के साथ ये कहता हूँ, आप इसीलिए आज यहाँ हैं क्योंकि परमेश्वर के पास आपके लिए सीधा संदेश है कि आप कैसे बदलाव ला सकते हैं। आइए प्रार्थना करें। परमेश्वर, हम इस समय को गंवाना नहीं चाहते। हम जानते हैं ये समय पवित्र समय है। इस समय तू हमारे साथ है, तू हमसे बातें करता है। इस समय इस स्थान पर हमारी कुर्सियों के बीच तेरा आत्मा जुम्बिश करता है और इस समय तू हमसे व्यक्तिगत तौर पर मुखातिब होता है क्योंकि तू हमें यहाँ ले आया है किसी कारणवश, ताकि तू हमें दिखा सके, बता सके कि हमारे हृदय का दर्शन पूरा हो सकता है, ताकि लोगों के प्रति जो हमारे अंदर बोझ है कि हम उनकी सेवा कर सकें, पूरा हो सके। वो कार्य जो हमने भूतकाल में किए हैं, आने वाले समय में हम उनसे बढ़कर कार्य करेंगे क्योंकि हम तुझ पर निर्भर हैं। हे प्रभु, हम एक परिवार के रूप में आज के दिन एक बार फिर से अपना जीवन अर्पित करते हैं, तेरे सामने समर्पण करते हैं। पिता, हम चाहते हैं कि तू हमारे अंदर की आग को भड़का दे। हे प्रभु, तू हमें दर्शा कि इस जीवन में हमारा किरदार हो सकता है हमारे वरदान बहुत छोटे हों, पर हम उन्हें तुझे अर्पित करते हैं क्योंकि तू उनमें अपनी आग भर सकता है और वो बहुत भव्य हो सकते हैं और हम बहुत से जीवन बदल सकते हैं और इस गरीबी के चेहरे को बदल सकते हैं जैसा हमने पर्दे पर देखा था। परमेश्वर, हो सकता है संसार के लिए मुद्दे मुश्किल और असंभव हो, परंतु तूने कहा तेरे लिए कुछ भी असंभव नहीं है। हम तुझ पर बड़ी बातों के लिए विश्वास करते हैं। इन सभाओं में हम बड़े कार्यों के लिए विश्वास करते हैं। पिता लगातार हमसे बातचीत करता रहे, हमें प्रोत्साहित करता रहे, हमें स्मरण कराता रहे कि हम कैसे मिस्र में दास थे। हमें ये याद रखने में मदद कर कि हमारा जीवन तुझे अर्पित है कि तू इसे इस्तेमाल करे ताकि दूसरों के जीवन परिवर्तनशील हो और इस पृथ्वी पर तेरा राज्य आ जाए। हे पिता, हमसे बात कर क्योंकि हम अपने उद्धारकर्ता यीशु के नाम से मांगते हैं। आमीन।